हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, दो मार्च दो हज़ार उन्नीस की prelims updater series में आपका स्वागत है। तो पहले देखते हैं आज के हमारे कुछ क्वेश्चंस। देखो आज हम क्वेश्चन डिस्कशन में थोड़ा चेंजेस कर रहे हैं। अभी आपको पता है prelims को एग्जैक्टली नाइन्टी डेज बचे हैं, तो आज से हम क्या करेंगे, जो प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर हैं उनको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो डेली जो भी हम यहाँ पे क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं वो प्रीलिम जो प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर हैं उनको हम यहाँ पे कवर करेंगे। तो आज है वो हम इन्वायरमेंट के क्वेश्चन को डिस्कस कर रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन है वो आपके सामने यहाँ पे पूछा गया है, वो पूछा है आपको ओरिक्स और चिरू के बारे में पूछा गया है। देखो स्टेटमेंट पहला ये कह रहा है कि ओरिक्स को गर्म और शुष्क क्षेत्रों में पाया जाता है, उन एरिया में मेनली ये रहता है। और चीरू है वो ठंडे ऊंचे पहाड़ी प्रदेशों, सीढ़ियों और जो अर्ध रेगिस्तान या आप बोल सकते हो कि सेमी डेजर्ट एरिया है, कूल कोल्ड हाई माउंटेन, वहाँ पे पाया जाता है। सेकंड स्टेटमेंट ये कह रहा है कि ओरिक्स को उसके एंटलर्स के लिए पोचिंग की जाती है, जबकि चेरू की पोचिंग है वो उसकी मस्क यानी कि कस्तूरी के लिए पोचिंग की जाती है। तीसरा स्टेटमेंट ये कह रहा है यहाँ पे कि ओरिक्स है वो पश्चिमी भारत में मौजूद है, जबकि चीरू है वो केवल पूर्वी भारत में ही पाया जाता है। अब देखो यहाँ पे एक, जबकि चौथा स्टेटमेंट कह रहा है कि none of the statement A B C given is the correct. चौथा स्टेटमेंट कह रहा है कि ए बी और सी तीनों में से कोई सा स्टेटमेंट भी सही नहीं है। अब आप एक एक स्टेटमेंट को ढंग से देखिए। देखो तीसरा स्टेटमेंट यहाँ पे क्या कह रहा है, तीसरे स्टेटमेंट में एक वर्ड आ रहा है ओनली। तो आपको पता है ओनली वाले स्टेटमेंट जहाँ भी आ रहे हैं वहाँ पे कुछ ना कुछ गड़बड़ डेफिनेटली होती है। तो ये कह रहा है कि जो ओरिक्स हैं वो वेस्टर्न इंडिया में ही पाए जाते हैं और चीरू हैं वो पाए जाते हैं ओनली नॉर्थ ईस्ट स्टेट में ही। ये गलत है, ऐसा कुछ नहीं है, ऑब्वियसली यहाँ पे गलत है वो हो जाता है। अब है क्या, पहले हम वो देखते हैं चीरू और ओरिक्स के बारे में। देखो चीरू और ओरिक्स हैं वो हिरण की ही एक प्रजाति है। हम बोल सकते हैं जैसे बिग कैट की प्रजाति होती है ना, चीता हुआ, पेंथर वगैरह, उसी तरीके से ही हिरण की प्रजाति होती है, जिसमें ओरिक्स है वो तो हॉट एरिड एरिया में पाया जाता है, मतलब जो अर्ध सूखे एरिया होते हैं, ड्राई एरिया वहाँ पे, और जो चीरू है वो कोल्ड डेजर्ट में पाया जाता है। तो आपको पता है कोल्ड डेजर्ट है वो तो हमारे हिमालय के आसपास वाले एरिया में भी है। तो मतलब तीसरा स्टेटमेंट तो यहाँ पे साफ साफ गलत है वो हो रहा है, क्योंकि ओनली की बात कर रहा है कि ओरिक्स है वो तो केवल पश्चिमी भारत में, ऐसा नहीं है, पूर्वी भारत में भी ये पाए जाते हैं। शिकार की बात करें तो दोनों का ही शिकार है वो सींगों के लिए, एंटलर्स के लिए किया जाता है। पहला स्टेटमेंट यहाँ पे वो बिल्कुल सही है कि देखो ये जो ओरिक्स हैं वो मेनली अभी हमने देखा था कि जो हॉट एंड एरिड एरिया में पाए जाते हैं, और चीरू हैं वो मेनली पाए जाते हैं सेमी एरिड एरिया में, कोल्ड हाई माउंटेन्स में। तो पहला स्टेटमेंट यहाँ पे सही है वो हो जाते हैं। ये था हमारा पहला क्वेश्चन। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो आया है यहाँ पे ऑर्किड्स के बारे में। तो क्या है ऑर्किड वो हम देखते हैं।
पहला स्टेटमेंट देखो यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित राज्यों में से उत्पादन की न्यूनतम लागत के साथ ऑर्किड की एक विशाल विविधता की खेती है वो की जाती है और जलवायु वहाँ की अनुकूल है। तो आपको बताना है कि कौन से स्टेट में ऑर्किड्स की जो ऑर्किड है इसकी खेती है वो की जाती है। देखो ऑर्किड है वो एक प्लांट की स्पीसीज आपको बता दूं जिसके फूल काफ़ी फेमस हैं, वो मेनली होते हैं। तो यह न्यूज़ में भी रहा था उस टाइम पे। ये इसका बेसिकली सही आंसर है वो है अरुणाचल प्रदेश। अब इसके कुछ फैक्ट है वो हम यहाँ पे देख लेते हैं कि जो ऑरिज है या ऑर्किड है वो बेसिकली एक डेकोरेटिव फ्लोरिंग प्लांट है, मतलब जो प्रदर्शनी के लिए जो डेकोरेशन के लिए जो प्लांट फूल लगते हैं वो है ये। और यह मेनली सब ट्रॉपिक और डिसेंट रेनफॉल वाले एरिया में पाया जाता है। मेनली इसकी जो खेती है वो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में है वो की जाती है, ये आपको ध्यान में रखना है। साउथ ईस्ट एशिया रीजन में इसकी डिमांड वो काफ़ी ज़्यादा होती है डेकोरेशन के लिए, तो इसका आंसर यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश है वो हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है यहाँ पे उसमें हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं। एक दिया गया है यहाँ पे ब्लैक नेक्ड क्रेन, दूसरा दिया गया है चीता, तीसरा दिया गया है फ्लाइंग स्क्वेल, चौथा दिया गया है स्नो लेपर्ड। फिर ये पूछा गया कि which of the above are naturally found in India, मतलब इंडिया में नेचुरल तरीके से इनमें से कौन सा पाया जाता है। तो देखो अभी हमने इसके बारे में कुछ टाइम पहले डिस्कस किया था कि चीता है वो इंडिया में नहीं पाया जाता है, इंडिया चीता इंडिया से लुप्त हो चुका है, मतलब ऐसे चीता की अगर हम बात करें तो इंडिया से पूरी तरीके से वो लुप्त हो चुका था। तो ऑब्वियसली चीता इंडिया में नहीं पाया जाता है, क्योंकि इसने पूछा ना कि नेचुरल तरीके से पाया जाता है, जू वगैरह की बात नहीं करा, मतलब नेशनल पार्क वगैरह की बात ये यहाँ पे कह रहा है। तो हम बी को एलिमिनेट या सेकंड को यहाँ पे एलिमिनेट करेंगे, तो सेकंड को अगर हम एलिमिनेट करेंगे तो हमारे पास ऑप्शन बचता है ओनली बी। फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ है ये इंडिया में पाए जाते हैं। तो इस तरीके के क्वेश्चन यूपीएससी कई बार वो एग्जाम में पूछ लेती है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसमें आपको ये जगह की थोड़ी मतलब वहाँ पे आपके सामने क्वालिटी दिखी है और फिर हमें पूछा गया है कि इस एरिया में कौन सा जानवर है वो पाया जाता है। ये कह रहा है यहाँ पे कि सैंडी और जो सेलिन एरिया है जो कि एक नेचुरल हैबिटेट है इंडियन एनिमल स्पीसीज का, जो हमें यहाँ पे आइडेंटिफाई करनी है। मतलब देखो क्वेश्चन यहीं पे हो पूछा लिया गया है, क्वेश्चन ये पूछ रहा है यहाँ पे कि सैंडी और सेलिन एरिया में एक नेचुरल हैबिटेट में इनमें से कौन सा जानवर पाया जाता है। सीधी सी बात ये, बाकी तो उसने काफ़ी लंबा दे रखा है तो ये हमारे लिए इतना कुछ काम का नहीं है। देखो ये कह रहा है कि इस जानवर का कोई वहाँ पे शिकारी वगैरह नहीं करता, ये इसका नेचुरल हैबिटेट वगैरह है, तो कौन सा जानवर हमें पूछा है। अब हमें ये पता होना चाहिए कि जो ये Indian wild buffalo, Indian wild ass, तीसरा दिया गया है इंडियन वाइल्ड बोर, चौथा दिया गया है इंडियन गजल। हमें ये पता होना चाहिए कि इन चारों में से कौन सा ऐसा जानवर है जो सैंडी और सेलिन एरिया में पाया जाता है। अब आप पहले दिमाग में तो ये सोचिए कि सैंडी और सेलिन एरिया कहाँ पे, सैंडी का मतलब जहाँ पे रेत या बालू पाई जाती है, सेलिन का मतलब जहाँ पे नमक है वो पाया जाता है। तो आप सोचिए कि ऐसा कौन सा एरिया है इंडिया में जहाँ पे बालू हुआ है और नमक है वो पाया जाता है। ऑब्वियसली एक ही एरिया है, वो है कच्छ वाला एरिया, जहाँ पे क्या है बालू के एक तरीके से नमक के वो वहाँ पे खेत हैं। तो उस एरिया में कौन सा जानवर पाया जाता है। अब आप सोचिए, देखो इंडियन वाइल्ड बफेलो तो पॉसिबल नहीं है वहाँ पे, वाइल्ड आस की बात करें तो हाँ ये बिल्कुल सही होगा, इंडियन वाइल्ड आस है, इसकी सेंचुरी भी है वहाँ पे ही, रन ऑफ कश्मीर, तो इसका आंसर बी है यहाँ पे हो जाएगा। इंडियन वाइल्ड बोर है, इंडियन गजेल है, ये नहीं पाए जाएंगे। अब हम यहाँ पे देख लेते हैं कि बाकी तीनों जानवर है कहाँ कहाँ पे पाए जाते हैं। देखो जो इंडियन वाइल्ड बफेलो है वो तराई की रीजन में पाई जाती है, क्योंकि वहाँ पे घास वगैरह इनको अच्छी खासी मिल जाती है, तो इनको घास वगैरह की दिक्कत है, खाने पीने की दिक्कत है वो नहीं होती। इंडियन वाइल्ड बोर यानी कि जो जंगली सुअर है उसकी बात यहाँ पे की गई है। तो देखो जंगली सुअर है वो मेनली जो पर्णपाती फॉरेस्ट होते हैं, डेसिडियस फॉरेस्ट होते हैं या हम ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट हैं, वहाँ पे बेसिकली नॉर्मली है वो पाए जाते हैं। इसके साथ ही जो ग्रास लैंड होते हैं उन एरिया में भी है पाए जाते हैं। अब बात करें यहाँ पे चिंकारा या फिर इंडियन गजेल, इंडियन गजेल को ही चिंकारा बोलते हैं, तो ये मेनली आपको पता है थार डेजर्ट में पाया जाता है। तो ये हमें इनकी थोड़ी लोकेशन है वो पता होना चाहिए। नेक्स्ट जो आज का हमारा आर्टिकल है वो है बायलैटरल स्वैप एग्रीमेंट को लेके। क्या है बायलैटरल स्वैप एग्रीमेंट? देखो इंडिया और जापान ने बायलैटरल स्वैप एग्रीमेंट है वो साइन किया था। तो अभी क्या था, अभी कंटेक्स्ट यह है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और वो बैंक ऑफ जापान है, उन्होंने आपस में बायलैटरल स्वैप एग्रीमेंट है उसको मतलब साइन कर लिया है। पहले देखो कुछ टाइम पहले कंटेक्स्ट आया था कि भारतीय प्रधानमंत्री हैं वो एक्चुअली जापान की यात्रा पर गए थे और उस दौरान बायलैटरल स्वैप एग्रीमेंट की बात है, एम ओ you sign हुआ था। बट अभी ये जो साइन करना था एम ओ यू या फिर हम बात करें एग्रीमेंट, ये एक्चुअली दोनों देशों के सेंट्रल बैंक को साइन करना था। तो इंडिया का रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो कि इंडिया का सेंट्रल बैंक है वो और बैंक ऑफ जापान दोनों ने इसको साइन है वो कर लिया है। अब है क्या बायलैटरल स्वैप एग्रीमेंट, ये हम थोड़ा देखते हैं और कितने का इंडिया ने साइन किया है वो इंपॉर्टेंट है। इंडिया और जापान ने पिचहत्तर बिलियन यू एस डॉलर का बायलैटरल स्वैप एग्रीमेंट है वो साइन किया है। अभी कैसे काम करेगा वो सारे इफेक्ट हम देखते हैं। इसमें देखो ये होगा कि जैसे by chance in case of future India के पास फॉरेन रिजर्व की कमी हो जाती है, इंडिया को मतलब फॉरेन रिजर्व चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि इंडिया अगर फॉरेन कंट्री से ट्रेड करता है, कुछ इंपोर्ट वगैरह करना होता है तो उनको डॉलर में मेनली पेमेंट है को करना होता है, या फिर या फिर इंडिया को जो I am F की एस डी आर बास्केट में जो पांच करेंसी है उनमें मेनली पेमेंट है वो करना होता है। बट मैक्सिमम जो पेमेंट है वो इंडिया डॉलर में ही करता है, सारी कंट्रीज डॉलर में यूज है वो करती हैं। अब अगर इंडिया के पास डॉलर है नहीं तो भाई इंडिया कैसे मतलब जो मूलभूत चीज़ें हैं वो कैसे परचेज करेगा इस, उस कंडीशन में जब इंडिया के पास फॉरेन रिजर्व है ऑलमोस्ट खाली हो चुका हो। तो देखो उस कंडीशन में क्या होगा कि इंडियन जो इंडियन करेंसी है ना वो एक्चुअली जापान के बैंक को दे देगा या जापान को दे देगा। कहाँ तक, पिचहत्तर बिलियन डॉलर की। आपको ध्यान में रखना है पिचहत्तर बिलियन डॉलर तक की इंडिया अपनी जो इंडियन करेंसी रुपीज़ है वो जापान के बैंक को दे देगा कि हाँ भाई आप ये लो हमारे इंडिया के रुपीज़, और इसके बदले में जापान इंडिया को डॉलर दे देगा कि हाँ ये लो भाई आप डॉलर लो, आप यूज करो। बट ये ध्यान रखना, ये ऐसा नहीं है कि वापस नहीं करनी है, इंडिया को जब टाइम आएगा तो वापस भी इनको मतलब देना होगा। इंडिया को वापस अपने पिचहत्तर बिलियन जो डॉलर पैसे दिए इंडिया ने रुपीज़ में वापस देने होंगे और फिर जो डॉलर है वो वापस उनको एक्सचेंज वापस करनी होगी। तो मतलब इंडिया के एक तरीके से अगर इंडिया में लिक्विडिटी का इश्यू हो जाए, हम बात ये करें, उस कंडीशन में करेंसी स्वैप एग्रीमेंट है वो काम आएगा। तो ये आपको ध्यान में रखना है। यूपीएससी पूछ सकती है कि करेंसी स्वैप एग्रीमेंट में इंडिया को मतलब एक तरह से सहायता दी जाएगी, ग्रांट दी जाएगी, या फिर इंडिया को पैसे दिए जाएंगे वापस लिए नहीं लिए जाएंगे, ब्याज वगैरह वगैरह, इस तरीके से स्टेटमेंट दे सकती है। तो ये हमें ध्यान में रखना है। आप ये बताइए कि जो एस I am F की जो एस डी आर बास्केट है उसमें कौन कौन सी पांच करेंसी हैं वो आती हैं, या आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि एस डी आर बास्केट में कौन कौन सी पांच करेंसी हैं वो आती हैं। नेक्स्ट जो हमारा छोटी सी एक्सरसाइज को लेकर है वो है यहाँ पे मैनामैती मैत्री एक्सरसाइज। देखो मैनामैती जो एक्सरसाइज है ये एक्चुअली इंडिया की बी एस एफ और इसी के साथ ही बांग्लादेश की जो बॉर्डर गार्ड फोर्स है इनके बीच में यह एक्सरसाइज तीन दिन की अभी एक्सरसाइज है वो आयोजित की जा रही है दोनों कंट्रीज के बॉर्डर के ऊपर। तो यह कुछ कंटेक्स्ट था, तो हमें ध्यान में रखना है यहाँ पे कि मैनामैती जो एक्सरसाइज है वो इंडिया और बांग्लादेश के बीच में है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो है हनोई शिखर सम्मेलन या हनोई शिखर समिट को लेके। देखो हनोई जो शिखर समिट है दो हज़ार उन्नीस वो अभी रिसेंटली कहाँ पे आयोजित हुआ था, वियतनाम के जो अंदर है हनोई नाम की जगह है वहाँ पे हुआ है। अब इम्पोर्टेंट है इसलिए है क्योंकि हनोई के अंदर जो वियतनाम के अंदर ये सिटी है ना हनोई, यहाँ पे यू एस ए और जो नॉर्थ कोरिया के जो किम जोंग है उनकी अभी ये मीटिंग है वो हुई थी आपस में शांति को लेके। तो ये हमें ध्यान में रखना है। इससे पहले भी देखो दोनों कंट्रीज के जो लीडर हैं यू एस ए और नॉर्थ कोरिया के, वो मिले थे सिंगापुर के अंदर, तो वो होता सिंगापुर शिखर सम्मेलन। तो आपको ध्यान में रखना है कि जून दो हज़ार अठारह के अंदर तो हुआ था सिंगापुर शिखर सम्मेलन, जहाँ पे यू एस ए और नॉर्थ कोरिया के बीच में बातचीत हुई थी, और अभी वापस बातचीत हुई है वो हुई है नॉर्थ कोरिया के और साउथ कोरिया के बीच में, वो कहाँ पे हुई है, वियतनाम के हनोई शिखर समिट में। तो ये आपको ध्यान में रखना है। देखो इसमें फाइनल जो दोनों की तरफ जॉइंट स्टेटमेंट है वो कुछ अभी निकल के नहीं आया, क्योंकि जो नॉर्थ कोरिया के जो किम जोंग थे उनका तो ये कहना था कि भाई पूरी तरीके से हमारे ऊपर जो सैंक्शन है उनको हटा दिया जाए, जबकि यू एस ए ने पूरी तरीके से सैंक्शन हटाने की कोई क्लियर बात है वो नहीं की थी। तो इसलिए दोनों के कोई आपस में मतलब फाइनल डिक्लेरेशन यहाँ पे सामने नहीं आई। ये मेनली इसका मुद्दा था। बाकी आपको पता ही है कि यू एस ए और नॉर्थ कोरिया के बीच में काफ़ी टाइम से टेंशन है वो चल रही थी। तो यूपीएससी तो सिंगापुर शिखर सम्मेलन के बारे में पूछ सकती है या फिर यहाँ पे हनोई शिखर समिट के बारे में पूछ सकती है। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है यहाँ पे वो है यहाँ पे पी एम कॉन्फ्रेंस को लेके है, पी एम कंफर्म सॉरी को क्या है, शांति स्वरूप भटनागर प्राइज को लेके है। देखो प्रधानमंत्री ने अभी शांति स्वरूप भटनागर प्राइजेस हैं इनको अभी एक तरीके से कन्फर्म है वो ये अनुमति है वो दे दी है। तो पहला फैक्ट तो ये आ गया कि शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिए किस लिए जाते हैं। देखो शांति स्वरूप जो भटनागर पुरस्कार हैं वो बेसिकली ह्यूमन नॉलेज और प्रोग्रेस के अंदर जिस भी पर्सन ने अच्छा काम किया हो, या फिर हम बात करें कि हमारे देश के अंदर कुछ अच्छी रिसर्च वगैरह कुछ इनोवेटिव बहुत ही अच्छा काम किया हो मानवता के लिए, उस पर्सन को दिया जाता है। लगातार पाँच सालों तक उसने अच्छा काम किया हो, तो ऐसा नहीं कि एक साल में, अगर उसका पाँच साल का रिकॉर्ड देखा जाता है उसमें अगर उसने ह्यूमन नॉलेज या मानवता की भलाई के लिए बहुत अच्छा काम किया है, उस पर्सन को बेसिकली शांति स्वरूप भटनागर प्राइज है वो दिया जाता है।
ये जो पुरस्कार है वो नाइनटीन फिफ्टी सेवन से स्टार्ट है वो हुआ था। ये आपको बता दूं जो I C A R sorry C S I R यानी कि Council of Scientific and Industrial Research के जो उस टाइम पे डायरेक्टर थे, फॉर्मर डायरेक्टर, जिन्होंने इसको बनाया था सी एस I R को, जिनका नाम था डॉक्टर सर शांति स्वरूप भटनागर, उनकी याद में ये प्राइज़ है वो दिया जाता है। इसके अंदर बेसिकली पाँच लाख रुपए कैश और एक तरीके से एक मतलब मेडल है, अवार्ड है, वो यहाँ पे दिया जाता है। तो ध्यान रखना है राशि इसकी पाँच लाख रुपए है, वो ध्यान में रखनी है। कंटेक्स्ट अभी आया था कि भारत के प्रधानमंत्री ने शांति स्वरूप भटनागर प्राइज है दो हज़ार सोलह, सत्रह, अठारह तीनों के एक साथ हैं, वो अभी डिस्क रिलीज हैं वो किए हैं। तो किस किस को मिला है वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बाकी एक छोटा सा क्राइटेरिया ध्यान रखना कि इंडिया का कोई भी सिटीजन है उसको ये अवार्ड है वो दिया जाता है अगर साइंस और टेक्नोलॉजी के एरिया में उसने काफ़ी अच्छा काम किया हो, रिसर्च की हो उसने, ताकि उससे मानवता को भलाई है, मानवता की कुछ भलाई है वो की जा सके। जिसकी एज है at least forty five year के आसपास हो उसको ये अवार्ड है वो दिया जाता है। मतलब ये कुछ फैक्ट हैं जो हमें ध्यान में रखने हैं। इंपॉर्टेंट है यहाँ पे सी एस I R यानी कि Council of Scientific and Industrial Research है, ये किसके द्वारा तो डेवलप की गई थी, कौन इसका फाउंडर था और इसके द्वारा ये अवार्ड हैं वो दिए जाते हैं। तो ये फैक्ट हमें ध्यान में रखने हैं। नेक्स्ट जो ये हमारा एक छोटा सा आर्टिकल था, एक्चुअली न्यूज़ थी, ये रमन इफेक्ट को लेके नहीं है। आर्टिकल न्यूज़ ये थी कि अभी वर्ल्ड की मोस्ट एथिकल कंपनीज की बात की जा रही थी, तो उनकी एक लिस्ट जारी की गई थी। यह किसके द्वारा जारी की गई है? यह जारी की गई थी मेनली इथिस्पेयर इंस्टीट्यूट के द्वारा। तो ये आपको ध्यान रखना है, इथिस्पेयर इंस्टीट्यूट है उसने दो हज़ार उन्नीस की वर्ल्ड की जो मोस्ट एथिकल कंपनीज हैं उनकी लिस्ट के अंतर्गत इंडिया की दो कंपनी का नाम आया है। कौन कौन सी है? नंबर वन पे तो रही है इंडिया की टाटा स्टील कंपनी, जो कि वर्ल्ड की मोस्ट एथिकल कंपनी है। और दूसरे नंबर पर हम बात करें अदर कंट्री, मतलब इंडिया की दूसरी कंपनी की बात करें तो वो है यहाँ पे विप्रो, जो कि वर्ल्ड की मोस्ट एथिकल कंपनीज दो हज़ार उन्नीस की लिस्ट में शामिल है। ध्यान रखना है दोनों ही कंपनी है वो इंडिया की है और ये किसके द्वारा जारी की गई है ये आपको ध्यान में रखना है कि वर्ल्ड की जो मोस्ट एथिकल कंपनीज की लिस्ट है वो बेसिकली इथिस्पेयर इंस्टीट्यूट है दो हज़ार उन्नीस, उसके द्वारा ये जारी है वो की गई है। तो टाटा स्टील को इसमें नंबर वन पे दिया गया है कि भाई वो बहुत एथिकल काम है वो कर रही है मानवता को लेके। तो ये दोनों छोटा सा फैक्ट था जो हमें ध्यान में रखना है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो आया है यहाँ पे सेस्त्रे प्रोग्राम को लेके। तक है क्या ये हम देखते हैं। देखो मिनिस्ट्री ऑफ एच आर डी ने ये सेस्त्रे प्रोग्राम है यहाँ पे स्टार्ट है वो क्या है, क्या है ये इसके बारे में हम देखते हैं। इससे कुछ फैक्ट हैं। एक तो देखो आपको फैक्ट ये ध्यान रखना है कि मिनिस्ट्री ऑफ एच आर डी, इसके साथ ही मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट और इसी के साथ ही ministry of labour and employment, मतलब इन तीनों मिनिस्ट्री ने आपस में मिलके ये प्रोग्राम है यहाँ पे ये स्टार्ट किया है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि श्रेय जो प्रोग्राम है वो तीन मिनिस्ट्रीज का कोलैबोरेशन है। अब बनाया किस लिए गया है? ये इसलिए बनाया गया, देखो हमारे देश में क्या है कि एजुकेशन प्राप्त करने के बाद हायर एजुकेशन प्राप्त कर ली किसी ने, उसके बाद उनके पास क्या होता है कि अगर वो कंपनी वगैरह में जाते हैं तो उनको कंपनी वाले बोल देते हैं कि भैया आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है, आपको और ज़्यादा नॉलेज नहीं है काम करने वगैरह को लेकर वगैरह वगैरह, काफ़ी सारे इशूज़ होते हैं, मतलब कहीं ना कहीं जॉब अच्छे से नहीं मिल पाती है। तो इसके लिए ताकि उनको स्किल प्रोवाइड करवाया जा सके और एक उनमें अच्छा इनोवेटिव आइडिया है वो डेवलप किया जा सके, इसके लिए मिनिस्ट्री ऑफ एच आर डी ने ये इनिशिएटिव उठाया कि भाई जो बच्चे स्कूल कॉलेज वगैरह में पढ़ रहे होंगे ना, उनको क्या होगा, जो ही अगर कॉलेज कंप्लीट हो गया, कॉलेज के दौरान ही उनको इंडिया की जो कंपनीज हैं, चाहे प्राइवेट हो गवर्नमेंट कंपनीज, उन कंपनीज के अंदर उनको ट्रेनिंग दी जाएगी और उस ट्रेनिंग के दौरान उनको कुछ पैसा भी दिया जाएगा। जैसे हम कहते हैं ना कि बार की इंटर्नशिप कर रहे हैं, तो उसी तरीके से इंटर्नशिप प्रोवाइड करवाने के लिए ये बेसिकली देखो जो नॉन टेक्निकल कोर्सेज है ना उनके लिए, क्योंकि टेक्निकल कोर्स में जो देखो क्या होता है कि इंटर्नशिप वगैरह हो जाती हैं, पर जो नॉन टेक्निकल कोर्सेज जैसे कि लोग B A B S C B com वगैरह करते हैं, ये होते हैं नॉन टेक्निकल कोर्सेज। तो इन नॉन टेक्निकल कोर्सेज के लिए जो एम्प्लॉयमेंट स्किल है वो प्रोवाइड करवाने के लिए, ताकि एक हमारे देश में जो लर्निंग आउटकम है और उसका और अच्छा बेहतर है वो तैयार किया जा सके, एजुकेशन की क्वालिटी को बढ़ाया जा सके, इन सब के लिए प्रोग्राम है वो स्टार्ट किया गया है। तो यह ध्यान में रखना, एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करवाएगा एजुकेशनल इंस्टीट्यूट को, इंडस्ट्री को, ताकि एक अच्छा नॉलेज है वो मिल सके यूथ को और उसका फिर यूज है सही डायरेक्शन में जो हम यूज है वो कर सकें। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि तीन मिनिस्ट्री का कोलैबोरेशन है, उसको लेके छोटा सा इफेक्ट था। तो देखो ये थी आज की हमारी डिस्कशन। तो फिलहाल की डिस्कशन में इतना ही है। तो thank you thank you very much for discussion.